रक्षक ही बना भक्षक जिहां जालंदर में इनसानियत वा कानून की मर्यादा तार-तार करने का मामला सामने आया है शहर के स्वनपाक इलाके में रहने वाले एक पुलिस मुलाजिम ने अपने ही घर में किराये पर रह रहे परिवार के एक आठ साल के बच्चे के साथ कुकर्म किया पेड़ित बच्चे के पिता के अनुसार एक दिन पहले ही वह इस पुलिस वाले के मकान में किराय पर रहने आये थे पुलिस मुलाजिम ने पहले बच्चे को मिठाई दी फिर चोकलेट देने के बहाने उसे कमरे में ले जाकर उसके साथ कुकर्म किया उसके बाद पुलिस वाले ने बचे के परिजयों को रुपयों का लालच दे कर मुह बंद रखने को कहा लेकिन जब वह नहीं माने तो अपनी वर्दी का रोब जमा उन्हें नतीजा भुगत ने गिधम की दी पुलिस ने बच्चे के पिता की शिकायत पर मामला दर्च कर आरोपी की तालाज शुरू कर दी है वहीं मामले की तफ्तीश कर रहे जाच अधिकारी गगन सिंग ने घटना की जानकारी देते हुए आरोपी को जल्द गिरपतार की जाने की बात कही बहरार मासूम बच्चों के साथ दुषकर्म वर्शोषन के पहले भी देश भर में कई मामले सामने आ चुके हैं और इने रोकने के लिए सक्त कानून भी बनाए जा चुके हैं मगर इस हाथ से सबसे बड़ा सवाल ये उटता है कि अगर लोगों की रक्षा करने वाले ही उनकी आबरू के दुष्मन बन जाएं तो आम लोग भरोसा किस पर करेंगे ब्यूरो रिपोर्ट रूबरू टुडे